आज बनाएंगे मीठी लौंजी बो भी बिल्कुल गाउं वाले देशी अंदाज में देखिए पांच आम लिए हैं बिल्कुल ताजा फ्रेसाम है अभी अभी आम बिल्कुल तोड़ कर लाएंगे पेड़ से और बिल्कुल ताजी आम है आए देखते हैं कैसे बनेगी नमस्क आजी फ्रेसा है तो इनका छिलकाई बहुत अच्छे से अट रहा है क्योंकि यह वैसी मतलब लुजगुजशी नहीं है एकदम ताजी सक्त आम है इस तरह से सभी के हम छिलके हटा लेते हैं और प्रेंट्स अगर वीडियो अच्छी लगे और आपको ऐसी गाओं की देशी रेसिपी पसंद हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जो आने वाले वीडियो के नोटिपिकेशन है अब आप तक पहुंच सकें और आप भी ऐसी गाओं की देशी रेसिपी बना सको देखे इस तरीके से हम सब आम की छिलके हटा लेंगे अब इनके लंवी लंवी पीसमें जो इनके उपर अचार है जो इसका गूदा है वो हम इनसे हटा लेते हैं इस पाल्व को इस तरह से ल कर लेते हैं और सबी को हम उतार ल bên頭ी यह हम इसमें डालेंगे यह बहुत ही टैस्टी लगती है और लम्हें में बनाना शुरू करते हैं कड्या इसमें अब बनाना शुरू करते हैं कड्याइ में एक चमज डाल दिया रें सार्स का तेल हम ज्युजाद बस इतना ही काफी है और अब थोड़ी सी मेथी दाना और गैस का फिलेम कर दीजिएगा लो थोड़ी सी सौफ आदी चमच और बिल्कूल थोड़ी चोथा ही चमच से भी कम कलोंजी और थोड़ी सी एक फिंच हींग आपके पास अगर वैसी हड़ा वाली हींगो तो कम डालिए बहुत कर देगा और इसे चला देते हैं Esse हम हम डालेंगे थोड़ा सजीरा जीरा देवी जरू टालेगा इसका ट्शन वहत अच्छा आथा जीरा का का हमारे मसाले अच्छे से चटक गई है अब ऑब इसमें एक चमस हल्दी और डालने के बाद इसे थोड़ी सी खुनेंगे घूनेगे और डिरेक्ट हम इसमें डाल देंगे आम जो हमारे कटे हुए हैं वो यौराम बहुटाल देते एकड़ं को कि इससे नहीं चल रही दूसरी मिझे लेनी पड़ेगी चलाने के लिए अब इसमें डाल देती हूँ hiking जाले चिस में पाय ताल देते हैं कि गिस का फिलीम रहा है एकदम पानी जादी से अटिएगा क्योंकि पनी हैत करतेजाव जाएंगे उसके बार हम से भी असी स्प्डियूल को आदा ठाव नहीं पढ़िए बस low medium flame रखिएगा medium और इसे धक देते हैं कम से कम 4-5 मिनट के लिए इसे धकन लगा देते हैं और इसे हलके हलके आश से उबलने देते हैं देखे अच्छे से यह उबल रही है और अब धकन हटा के हम देख लेते हैं देखिए कितने अच्छे ओल रही है एकदम चला के देखते हैं कलर भी कितना अच्छा आ गया इस पर और बहुत ही टेश्टी बनती है फ्रेंट्स अगर बाहर रखे भी आप फ्रीज से बाहर भी 15 दिन तक खा सकते हैं और फ्रीज में रखे आप एक से डेड़ महीने तक इसा खा सकते हैं यह खराब बिलकुल नहीं होती है एक चमच इसमें मैं धनिया पाउडर डाल दिया एक चमच कस्मी रिलाज में और डेड़ चमच डाली है मैंने इसमें सौंप और स्वाद के कोटिंग नमक और इसे चला देते हैं एक से डेड़ महीना खराब नहीं होती है अगर आप कहीं सफर में जा रहा है फिर भी आप इसे ले जा सकते हैं बहुत ही टेश्टी और हेल्दी रेसिपी बनकर तयार होती है और अब इसमें मैं एक कटोरी मतलब 200 ग्राम इसमें डाल दूंगी गुड़ गुड़ को अच्छे से इसमें दबा देते हैं जो कि अच्छे से मेल्ट हो जाए और इतने 200 ग्राम के करीवी इसमें डाल रही हूं चीनी गुड़ और चीनी दोनों डाले हैं आप चाहूं तो खाली चीनी भी डाल सकते हैं और आप मतलब गूड़ी डाल सकते हैं, और बोर चीनी टॉनों दालेगेक. एसहीं सीतों में ङूटनों, और अच्छा वरन डालेंगेए, और एस्थाइनå कितना आप बड़ावा है। और अब यह बिल्कुल तैयार है बनकर अच्छे से बिल्कुल सॉप्ट हो गई है और थोड़ी देर यह ठंडी होने के बाद बहुत गाड़ी हो जाएगी इसी तरह सा आप इससे हटा लीजिएगा यूंकि यह में देखिएगा कि यह पतली है और रखने के बाद यह बहुत ज पाने के रोटी बनाई जाती है वह उसके साथ में आप खाईएगा बहुत ही टेश्टी रेसिपी है आप जरूर बनाईएगा और एक से डिड़ महिने तक आप फ्रीज में रख ऐसे आराम से खा सकते हैं एक दम गाउं की देशी रेसिपी अगर आपको मेरे बताने का तरीक मेरा दीं